हमस्कार दोस्तों तो शुरू करते हैं आज की ब्लॉग तीन बच के बारा मिनट हो रहे हैं रात के और मैं खड़ा हूँ चेम्बूर देख रहो यह सी एलार पीछे गया और यह चेम्बूर से सी एलार वाला जो सीधा यहां से निकल जाएंगे ठाने ट्रकमेस से पैसेंजर को बाहर में एरपोर्ट से बूकिंग चाहिए ही नहीं बूकिंग आने के बाद पैसेंजर को पिक करके निकलने में घंटा हो जाएगा इतने ट्रैफिक में गया बाहर गुंदवली गुंदवली जो फटाक से एक बूकिंग लिया मैंने एक बारा बच के पंदरा मिनट पे फै साथे 400 कुछ फैर में बूकिंग आया थे तो यह आप देखरो 15 रुपया कैंसेलेशन चार्ज मतलब यह कि इस बूकिंग के मैंने लेकर आया है कैंसिल कैंसिल कर दिया कितना कम फैर दे रहा है मेरा सब्सक्राइबर इस ने कैंसिल कर दिया और डारेक्ट लेके आया है 500 रु का 900 रुपय का काम हो गया तीन बच के 14 मिनट हो गया और उबर का एक चीज आपको दिखाता फ्रेंड्स कल सुबह साथ बजे का मैंने एक बुकिंग ले रखा है रिजर्वेशन है यह कहां से भाई कोपर खैरने से एक बुकिंग है कल्यान कोपर खैरने से कल्यान पचास किल रुपय का एक रेंटल बुकिंग 136 लेकिन 12 घंटे का बुकिंग आ रहा है पुने का है कि तीन अजार मंडे का है भाई साब बहुत थका ना जाएगा मैं पहले पैसेंजर से पुछूंगा रिटन है कि ने अगर रिटन होगा तभी यह बुकिंग मैं लुगा तभी पैसें पुपर खैरने से यह कल्यान का है तो नहीं ले रहा हूं क्योंकि कुपर खैरने यहां से पहुझना मुस्किल है और प्छिसाब से ठीक ठाक नहीं है यह देखते अभी और कोई बुकिंग यांवे मिलता है थोड़ा आराम्बिक कर ले दाउं 900 का का मैं तो करी लिए थोमार में बैटा था जो प्राइबेट मिरा रोड से मैं चीमबूर लाया था चीमबूर में कोई बुकिंग की नहीं भी वजे ता वहीं पर गाड़ी करें करके उधरी सो गया साधल बजे मैं विक्रोल भईसा वहां भी बुकिंग नहीं भाजा तो यारा हो गएरा बजे मुझे इंटर सिडी लगा को नाड का को लाड के पहले ही है रोहा और को लाड के बीच में तो वहां पे जा रहा हूं मैं लेके तेश्चों पर दिखाया था है 146 किलमेटर ता मैं बोला भाई ले लेता हूं काम हुआ नहीं है क्योंकि आज रात पे भी क पीक है यहां से फिर आप हूं निकलते हैं नास्ता वगरा करके चलिए पैसेंजर की तरफ से ट्रीट है तो यहां से अभी मुझे जाना है करीब 70 किलमेटर 70 किलमेटर करने के बाद मुझे पन्वेल 100 किलमेटर खाली आना पड़ सकता है बोकिंग कोई पैसेंजर ऐसे सवार कोई से जारहा है कि फ्रेंड आ अगया हो रोहा रोहसे अभी 30 क्या मिनटर है फोटीन दिखा आरहा है पैसेंजर बडीड़ वागेरा कुछ ग्रोसरी का समाल ले रहे हैं बोला ले लो ठीक है मारकेट है पैसेंजर शमाल ले से अपने को लगेगा करीव एक घंटा लगेगा उसके बाद मैंने चार बजे का एićी आ थिक गार है चार बजे यहाँ बजट से तो भाई घाली निकलना पड़े का पड़े रहे जानता हूं आज चलो नर्हेंت लेकिन थोड़ा गूंफिर लेंगे यार दोस्तों के सेंजी जाएगा इस्ट्रा और गया लेकिन कमाई भी तो हो जाएगी सब कुछ निकाल के मुझे ट्रिप में बच जाएगा टोटल तो फ्रेंट ड्रॉप कर दिया मैंने पैसेंजर को चार गंटा 47 मिनट लग गए पहाड के बीच में पूरा पूरा यहां से लेकि रोहा तक छोटा सा रास्ता है और पूरा गाओं और यह पीछे पुरा खाड़ी पूरा समुंद्र है और चलो आपको इस्टेंड पर रखके देखा तो नहीं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि सिंगल वे का रास्ता है वह भी दो गाड़ी बहुत मुस्किल से पास होती है इसले गाड़ी पर चलाने पर ज्यादा ध्यान देगा कहीं भी रोड सिधा नहीं है 50 मिटर तक भी सिधा नह तो निकलते हैं फ्रेंड्स क्या मौसम आया है यह भी यह दस किलिमेटर तक रोड अच्छा है उसके बाद तो पूछो मत्यार क्या हाल है रोड का कि चलो निकलते हैं मुबाइल पर ध्यान दूंगा तो भटक जाओंगा लेकिन बहुत ही खुबसूरत जगह इंदापूर बीठा घर अधा घर कि राइट साइड विपुरा बीच है कि देखरो जनता यह पूरा पहाड़ की उपर का एरिया है पूरा पहाड़ी पहाड़ जहां तक देखरो और मैं भी पहाड के उपर ही हूं एक समय पूरह यह कोलाण से लेकर पूरह कोंकन का ही लाका है यह दुखो फ्रेंड रास्ते देखो आप लोग देख रहो यह इसी पे एश्टी की बसे भी आ रही है इसी पे जा रही है दो गाड़िया आती तो क्रॉस करने में भी दिक्कद होता है एकदम सिंगल लेन का रस्ता है क्यां इस ऑचाइड देदो बीच फीया मची मारे इदर क्या नजा रहाए भाई वा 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 जवर्दस यार गाड़ी नहीं लगा सकता है छोटाता रास्ता आश्ता हरूए कहीं घड़ी ही नहीं करी कि जा सकती है यहां पर जंगलों में मैं कहां आ गया तो आज जो ये काम ये वाला किया रहा है फ्रेंट समझ तुम खाली जा रहा हूं यानि 600 CNG में ये मेरा 24 सुर्वे का काम हुआ है 45 वाला टोल रिफंड अलग से लिया हूं तो 2390 24 सुर्वे का काम हुआ है बुरा नहीं है यार 4 घंटा आना 8 बुकिंग मिल जाएगा आपने को खाली निकलूंगा वेट नहीं करूंगा कि मैं जानता था भाई ये काम का बुकिंग ले लो घर पे जाके बैट नहीं है कि कल सुबस साथ बजे का मैंने बुकिंग ले रखा है 12 गंटे का एक और ड्यूटी है वह वाला काम करेंगे कि मस खुबसूरत जगा आगया दोस्तों देख रहे हैं भाई सब रास्ता वाव वाव गंगोर प्रकीती का मजा लेते हुए जा रहा हूं मैं सिंगल रोड़ पे कैसे कैसे लोग रहते हैं भाई इतना मेहनत किया मैं सुचा आज रात के काम पर नहीं निकलूंगा जिस बुकिंग के लिए मैंने सेडूल किया टाइम वह बुकिंग ही देख रहा हूं भाई रिजर्वेशन से गायव है यानि पैसेंजर ने कर दिया कैंसल कल सुबह का जो मैंने साथ मज़े पुना का लिए अच्छा भाई अभी कैंसल कर दिया तो सुबह सुबह मैं उसके लिए भागा दवड़ी करता और देखता भाई अरे बुकिंग कैंसल अच्छा हूँ अभी पॉर्चुनिटी में कोई बुकिंग नहीं है कुछ नहीं है तो अभी जो मैं लेके गया था बुकिंग रोहा रोहा से 20-25 किलो मिटर अंदर पहाड़ों पे उसके बाद वहां से सव किलो मिटर पन्विल खाली आया हूँ अलाकी फैसल या नहीं कि टोटल जो मेरा आना जाना हो गया अलाकी 10 किलो मिटर मुझे मिल गया क्वइन देखण 10 रॊपंय किलो मिटर नहीं देखना यह पे क्वांटिटी देखनें आने को कितना काम हो गया तो यहां पे मैंने जो 24昨 ऊर ब्द जो मुझे मिला है 700 की CNG पकड़के चलो 600 से ज्यादा ही गई यह CNG भाई क्योंकि 100 खाली आया और 150 यानि 600 की लगबग CNG गई यह क्योंकि दो बार CNG भरा हो हिसाब गडबड हो रहा है तो इस तरह से क्वांटिटी देखो 2400 का काम है वहां पर बैठे रहता तो आलस हो जाता भाई तो मैंने वह करके निप्टा दिया वहां पर 1700 का यह फाइदा हो गया मेरा 900 का खली रात में काम करके बैठा था पता है अब लोग को लावर पनवेल आने के बाद CNG का पैसा वसूल जन था पनवेल आने के बाद लाल बाग का बुकिंग लग गया मुझे साड़े 500 रुपया 555 रुपया मिला है 40 किलोमेटर का और अठल सेदू मार के आया रहेगा मैंने 40-50 मिनट लगा होगा धन्ना हमसे लागे पैसेंजर को ड्रॉग कर दिया तो इस बुकिंग के साथ पूरा CNG क पैसा ही कवर हो गया भाई 555 रुपया तो इस तरह से आज तुमारे भाई ने जो काम किया है फ्रेंड्स आल्मोस्ट मैं बता रहा हूं स्क्रिंसोर्ट के साथ कितना किया हूं मैं तो जो CNG गई है लगबग 1000 रुपे की CNG गई है और ओला में एक भी बुकिंग नहीं हुआ अभी बुकिंग उबर में हुआ है तो चलिए निपटाते हैं आपको एक एक फिर से दिखाते हैं बुकिंग यह जो पहली बुकिंग मैंने फेंड लिया था एरपोर्ट से बाहर निकल के मीरा रोट का टोल के साथ मुझे यह 400 मिला दूसरी बुकिंग वहां से क्या बात कर रहें हाँ उतकर बिल्लॉग्स देखता हूं तो यैज मेरे 5-9 बॉकिंग दो देखो मैंने जानर का नाम उटकर्स ब्लॉग्स डेख सिट्च ऌनल को से था एट्च विए गडे बोलाई 6 tous एक ते मैं दो ev order आज मेरे दो-दो सब्सक्राइबर का भाड़ा मिल गया बाकी रास्ते में तो रोग दो-चार लोग मिलते ही मुझसे बाकी मेरे सब्सक्राइबर का भाड़ा मिल गया तो चलो ये भाई पांचार नौसो रात में काम हो गया ये वाला booking देखो फ्रेंट आखरी बुकिंग देख रहा है आप लोग चालीस किलोमेटर के लिए चाहवालीस मिनट लगे हैं पांसो पच्पन रुपया मिला है मुझे और रिफंड का अलग से मिला अटल से दूगा तो इस तरह से जो काम हुए साड़े 3800 चलो 3800 रुपय का काम हुए आज जहां आटक रहा था जहां भी क्रोली में मैं 10 बजे तक वेट किया सोचा यार अब तो बुकिंग नहीं मिलेगा अब निकलता हूँ घर पे लेकिन तोड़ा सा सबर किया दोस्तियार महां पर मिल पांचे गाड़ियां आगे सब उसी में बात ही कर रहे थे भाई आज बुकि गाड़ पे था तो बलब गाड़ी इनके गाओं के अंदर तक जाहीं नहीं सकते हो सीडियों से चड़के गए लोग फिर तो बाते बाते करते करते आई मैंने उठा लिया वो लग कहा का देखा जाएगा पैसंजर को डायट फोन क्या कहा का बोले है कुलाट के और मुरा मु मैं बोला क्वांटिटी यहां पर अच्छा है मेरा पैसा बचे ही जाएगा यहां पर 17-18 रुप्या और वैसा ही हुआ और आज देखरो आप उसी बुकिंग के वज़े से आज मैंने एक हजार की स्यंजी में 38 रुप्य का काम निप्टा दिया यानि 28 रुप्या बचा लिया 8 बचे तक सोया ही था यानि रात में बोकिंग नहीं थी तो वही हिसाब से समझ लो काम तुमारे भाई का ठीक हूं तो देखे भाई मन की सुनो आलस मत करो आलस पकड़ लेता देसे कल्भी की परकी बात है मैं आलस नहीं पकड़ा तो मैंने अच्छा कासा काम कर लिया और आ किसलिए बोलता हूं बहुत बोलवच्चन गरते हैं गालिया देते तो निगेटिव मांसेट वाले की बात मत सुनो धंडा है नहीं है अरे भाई तेरा एक सेंजे में इतना गाड़ी चल गया तो यह निगेटिव वाले लोगों की बात मत सुनो आप अपना काम कर रहे हो बहुत ही लो है जैसा कि आज भी एक्दम लो था तो बाइचांस एक इंटरसिटी वज़े से भाड़ा अच्छा हो गया बाकी काम तो स्लो है यह बात तो है लेकिन काम करने का अगर आपका तरीका अच्छा है समझदारी से काम करोगे तोड़ा सा मेहनत करोगे थोड़ा सा लोगों कि आप अच्छा से यह मंदी के टाइम सर्वाइब कर लेगा तो चलिए प्रेंट आज का ग्या नहीं समात करते हैं कमेंड में लिख दो बूम बाम बोले तो जनता बूम बाम बैगनार बोले तो बूम बाम